सोशल मीडिया पे जब भी आप कोई पोस्ट देखते हैं तो उसके ऊपर आप कमेंट करते हैं, ठीक है। इसी तरीके से ट्विटर पे कोई पोस्ट देते हैं तो आप वहाँ पे भी कमेंट करते हैं। यूट्यूब पे अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो ऑफ कोर्स आप वहाँ पे भी comments करते हैं। क्या Python के अंदर हम comments कर सकते हैं? और अगर कर सकते हैं तो वो comments हमें कैसे हेल्प आउट करते हैं? सबसे पहली चीज़ आपने याद ये रखनी है कि Python के अंदर जब भी कोई कोड लिखा जाता है वो सिर्फ आपके लिए नहीं है, बल्कि उन लोगों के लिए भी है जो आपके इस कोड को देख के सीखना चाहेंगे या प्रैक्टिस में लाना चाहेंगे। इसी वजह से तो ओपन सोर्स बड़ी कम्युनिटी है जहाँ पे हर बंदा अपना कोड जो है वो गिटहब के ऊपर डाल रहा होता है और वो पोर्टफोलियो बना रहे होते हैं। तो हमारे पास कुछ टेक्निक्स होती हैं कि कोड को किस तरीके से डिफाइन किया जाए, और उन कोड्स को डिफाइन करने के लिए हम हैश टैग्स का यूज़ करते हैं और हैश टैग या पाउंड साइन को यूज़ करके हम comments लिखते हैं। चलिए आपको समझाता हूँ, जो पिछला लेक्चर था उसके अंदर जब हमने काम किया था तो हैश टैग्स के साथ उसको किस तरीके से हम रिफाइन कर सकते हैं। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। फॉर एग्जाम्पल ये टाइप कास्टिंग का हमारा लेक्चर है जिसका लिंक जो है वो आपको ऊपर नज़र आ रहा होगा, अगर नहीं तो डिस्क्रिप्शन में होगा। So here you can see कि मैंने यहाँ पे इंटीजर डिफाइन किया, ठीक है, इंट टू फ्लोट। मैं यहाँ पे अगर हैश टैग लगाऊं और इसको दिस इज एन इंटीजर ये लिख दूं तो मेरे पास ये जब कोड रन करेगा ना उसके अंदर ये हैश टैग वाली कमांड रन नहीं करेगी। हैश के बाद जो भी चीज़ आप लिखेंगे या इस पाउंड साइन के बाद जो भी चीज़ लिखेंगे या इस डब्बे के बाद जो भी चीज़ लिखेंगे, that will not run inside the code. Secondly आप इसको डिफाइन भी कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ convert the integer to float, तो अगर आप रन करेंगे तो कोडिंग में ये चीज़ रन नहीं करेगी, it will be just there inside the code और नीचे वाली चीज़ रन करेगी। इसको हम बोलते हैं कमेंट करना। कमेंट करना यानी कि इसको हमने कमेंट में लगा दिया, यानी कि जिस चीज़ के पहले आप हैशटैग लगाएंगे वो लाइन ऑफ कोड रन नहीं करेगी, ठीक है। इसकी एक एग्जांपल मैं आपको और देता हूँ। यहाँ पे हम एक Python का कोड बनाते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ age is equal to 29 और यहाँ पे मैं प्रिंट लिख के एज को ये इस तरीके से प्रिंट कर देता हूँ, ठीक है। मैं इसको रन करता हूँ, I am 29 years old, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ 22, this will be I am 22 years old. अब अगर आप गौर करें यहाँ पे ये दोनों लाइन ऑफ कोड एक दूसरे के साथ अटैच होके रन हो रही हैं, ठीक है। अगर मैं इस लाइन ऑफ कोड के पीछे हैशटैग लगा दूंगा, समथिंग लाइक दिस, इस लाइन ऑफ कोड के पीछे अगर मैं हैशटैग लगा दूं then it will become a greenish kind of line, क्योंकि मेरी थीम ऐसी है। अब मैं इसको रन करूंगा, the second line of code will not be the part of this code chunk, ये ऑटोमेटिकली एक कमेंट आउट हो गई है। इस चीज़ को हम बोलते हैं कमेंट आउट करना, यानी कि इस लाइन को कमेंट करके हमने आउट कर दिया है इस कोड से। अगर मैं हैशटैग रिमूव करूंगा it will be back in the code और इसको मैं रन करूंगा, then you can see the print out function is working fine.
अब यहाँ पे अगर मैं बार बार हैश टैग लगाऊं और मेरे पास 200 लाइनें हैं, मैंने सभी को करना है, तो भाई ये तो अच्छा खासा काम बड़ा हो जाएगा। तो इसके लिए आप क्या करते हैं, आप जिस भी लाइन को कमेंट आउट करना है आप उसको सिलेक्ट करके कंट्रोल एंड फॉरवर्ड स्लैश दबाते हैं। कंट्रोल एंड फॉरवर्ड स्लैश, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ C T R L plus forward slash, ये आप दबाएंगे, then you can convert something into a comment. ठीक है, अगर मैं इन दोनों को सिलेक्ट करूं, कंट्रोल फॉरवर्ड स्लैश दबाऊं, ये कमेंट आउट हो गया। अगेन सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल फॉरवर्ड स्लैश दबाऊंगा, ये कमेंट इन हो गया, यानी कि this is the part of code now. और comments हम बहुत ज़्यादा दफ़ा यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ों में यूज़ करते हैं। सबसे पहला काम हम कमेंट को क्या कर, किस करने के लिए, अ, किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ कोड को डिफाइन करने के लिए, दूसरी चीज़ पार्ट ऑफ कोड को हाइड करने के लिए या कोड को ना रन करने के लिए, लेकिन उसको आप वहीं पे रखते हैं जस्ट फॉर द सेक कि किसी ने अगर यूज़ करना है इसे कर लें। तीसरी चीज़ कोड में इंस्ट्रक्शन देने के लिए कि यहाँ पे ये वाली चेंज हमने की है, यहाँ पे ये वाली चेंज की है। चौथी चीज़ अपनी कोड की फाइल को और भी ज़्यादा रिफाइन करने के लिए इनसाइड द कोड चंक। इससे क्या होता है, लोगों को और भी आसानी से समझ आता है स्टेप बाय स्टेप कौन कौन से पॉइंट्स आपने यूज़ किए हैं। पांचवी चीज़, आपको अगर खुद से कोड समझ आ रहा है और आपने दोबारा पाँच साल बाद, तीन साल बाद, दो साल बाद इस कोड को दोबारा से देखना है, then it will help you to re understand the same code जो आपने ही लिखा है। और अगर आप दोबारा समझ सकते हैं, इसका मतलब अगर आप इस कोड को कहीं पे किसी जगह पे अपलोड करते हैं गिटहब पे या कहीं पे, तो लोग भी समझ पाएंगे। And this is called commenting in and commenting out. और इस फंक्शन से आप बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो like, share and subscribe this channel and write down in the comment section कि आपको commenting का पता था या नहीं। अगर पता था तो आप कहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। See you in the next one.